दोस्तों सबसे पहले तो मुझे पता चला है कि आपका एक्जाम है तो आपको एक्जाम की बधाईया और महराष्ट्रा में जमूरियत का भी एक्जाम है तो आपको अपना भी एक्जाम पास करना है और जमूरियत को भी एक्जाम में पास कराना है कराएंगे कि नहीं है कि आप नें से बहुत सारे लोग वोटर नहीं हो बहुत सारे लोग फर्स टाइम वोटर हो सो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं भीतनाम बार के बारे में आप लोग पढ़े होंगे नहीं पढ़ें होंगे तो Google कर ली जिएगा बियतनाम में जब अमेरिका ने हमला किया अमरेका कितना बड़ा ताकत है एक छोटा सा देश है बियतनाम तो बियतनाम पे जब बंबारी हो रही थी तो एक बं एक बच्चे के घर पे आकर गिरा बच्चा खेल रहा था इत्फाक से वो घर से बाहर था उसके माबाप उस बं में मारे गए बच्चा बहुत दुखी हुआ और पास का जो बियतनामी आर्मी का कैम्प था वहां वो रोते हुए गया बोला कि मैं युध करना चाहता हूँ तो कमांडर ने उसको प्यार से बुलाया अपने पास और बोला कि तुम्हारी उम्र बहुत चोटी है और तुम युध करने की छमता नहीं रखते हो तो उसने कहा कि मेरी उम्र चोटी है लेकिन मेरा गुसा बरा है मेरा जज़वा बरा है मैं अमरीका के खिलाफ लगना चाहता हूँ तो फिर कमांडर ने कहा कि लेकिन हमारे पास तुमको देने के लिए कोई काम नहीं है तुम बंदूक नहीं उठा सकते हो तो उसने कहा कि मैं बंदूक नहीं उठा सकता हूं मैं पानी का ग्लास तो उठा सकता हूं वियतनामी आर्मी जो लर रही है मैं उसको पानी पहुचाने छाहता हूं, इस कहानी का आपके यह जो voting है उससे क्या संबंध है, उससे यह संबंध है कि हो सकता है कि आप voter नहीं हो लेकिन आपके आज़ परोस में तो लोग vote करेंगे, आपके अम्मी अभ्बा तो वोट करेंगे, आप सोसल मीडिया तो चलाते हैं आप इंस्टाग्राम पे तो फोटो डालते हैं आपको एक काम करना परेगा सोसल मीडिया पे अगर ये लोग जो सामपरदाइकता फैला रहे हैं जो नफरत की राजनिती कर रहे हैं जो इंसान को इंसान से बाटने का काम कर रहे हैं, मंदिर, मस्जित का मुद्दा उच्छाल करके, हमारे बच्चों का जो सिक्छा, रोजगार, स्वास्त, सरक, बिजली, पानी और आत्म सम्मान का सवाल है, उसको जो गुमराह कर रहे हैं, उनके जूट को आपको अपनी सच की ताकत से लड़ना परेगा, वो सोसल मीडिया पर यदि नफरत पहला सकते हैं, तो आप सोसल मीडिया पर सच और मुहबबत पहला सकते हैं, यह जिम्मेवारी आपको निभानी परेगी, इसलिए, जब मुझे यह कहा गया, जी तंदरावार जी ने कहा कि आप हमारी कॉंसिच परेगी उनकी है, यह मुल्क कैसा होगा, इस बात पर उनका भविश्य निर्वर करता है, अभी से अगर वो इस बात को नहीं समझेंगे, कि मुल्क में किस तरह की राजनीती की जा रही है, तो आने वाले वक्त में, इंसान इंसान का गला काट रहा होगा, और हम मूख दरसक बन करके तमाशा देख रहे होंगे, वो परिस्थिती नहीं पैदा हो, हिंदी फिल्म का वो गाना आप लोगों ने सुना होगा, इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चलके, यह देश है तुम्हारा, नेता तुम ही हो कलके, हमको अपना भविश बचाना है, और उस मौका है, आज मौका है कि आप पूरे देश में एक एक्जामपल सेट करें, कौन सा एक्जामपल सेट करने की जरूरत है, एक्जामपल यह सेट करने की जरूरत है, कि हम जात और धर्म देख करके वोट नहीं करेंगे, हम इनसान का इमान और काम देख करके वोट करेंगे, य जो धर्म के नाम पर भेदभाव नहीं करते हैं, जो कहते हैं कि उपर वाले ने हम सब को एक बनाया है, नीचे वालों ने हम लोगों को आपस में बाटा है, ये आपस में जो बाटने की राजनीती है, उसको जो नहीं मानने वाले लोग हैं, काम करने के बावजूद, वो चुन अगर मैं मुसल्मानों के बीच हूँ तो पूछते थे कि अच्छा बताईए हिंदू वोट दे रहा है कि नहीं दे रहा है और जब हिंदूों के बीच होता था तो कहते थे कि बताईए मुसल्मान वोट दे रहा है कि नहीं दे रहा है तो मैं उनको एक ही जवाब देता था मैं हिंदू और मुसल्मान का वोट लेने नहीं आया मैं इंसान का वोट लेने आया हूँ क्योंकि हमारी लड़ाई इंसानियत की लड़ाई है और दूसरा सवाल वो कहते थे कि लेकिन देश में तो मोदी की हवा है आप अकेले चुनाव जीत करके क्या करेंगे तो मैं उनको एक कहानी सुनाता था मैं कहता था कि एक बार जंगल में आग लगी और बरे बरे जानबर बैठ करके तमाशा देख रहे थे एक कोयल अपनी छोटी सी चोँच में पानी भरकर आग बुझाने की कोशिश कर रही थी बरे जानबर उस पर हस रहे थे और कह रहे थे कि तुम्हारी छोटी चोँच से और चार बूंद पानी से ये आग नहीं बुझेगी कोयल अपने आत्म विश्वास से लबरे जोकर जवाब देती थी कि ये आग तो जरूर बुझेगी जो आग लगी है उसको बुझना परेगा जो नशा देश में फैला है उसको उतरना परेगा लेकिन जब आग बुझेगी तब तुम्हारा नाम तमाशा देखने वालों में आग लगाने वालों में लिखा जाएगा और हमारा नाम आग बुझाने वालों में लिखा जाएगा ये आग आप लोगों कोई बुझानी है इसलिए बुझानी है कि ये मुल्क ऐसा कभी नहीं था जैसा आज टीवी पे दिखाया जा रहा है अगर ये मुल्क ऐसा होता तो इस मुल्क में हजारों संस्कृतियां नहीं होती हजारों परंपराएं नहीं होती शैकरों धर्म नहीं होते हजारों रिती रिवाज नहीं होते और हिंदुस्तान का इतिहास उठा करके आप देख लीजिए ये देश साजी संस्कृति का देश है ये देश साजी विराशत का देश है ये देश साजी सहादत का देश है इस बात को आप समझेए और साजी सहादत साजी विराशत जब हम कहते हैं तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि एगर राम प्रसाद बिश्मिल हस्ते हस्ते फासी पर जूल गए तो असफाक उल्ला कि सिर्फ वो लोग कर रहे हैं जो सत्ता में बैठे हुए हैं वो लोग भी साजिस में सामिल हैं जो सत्ता में आना चाहते हैं लेकिन आज हम नौजबानों को ये तै करना है कि हमको कैसी सत्ता चाहिए हमको नारों वाली सत्ता चाहिए हमको जूम्लों वाली सत्ता चाहिए हमको पैसे और बाहुबल की सत्ता चाहिए या हमको इमान का सत्ता चाहिए हमको रोजी रोटी कपरा मकान का सत्ता चाहिए हमको विकास का सत्ता चाहिए ये बात हम लोगों को सोचना है और आप देखिए कि किस तरीके से इस देश के इतिहास को पलटने का प्रियास किया जा रहा है आप लोगोंने सुना होगा कि वाजपावाले कह रहे हैं कि बीर सावरकर को भारत रत्न देंगे अबल तो वो बीर नहीं था उसके नाम के आगे बीर लगा करके बीरों का आपमान करना बंद करो वो वीर इसलिए नहीं था कि उसने अंग्रेजों से माफी मांगी थी लिखित माखवी नामा दिया था जो आज भी अर्काइब में रखा हुआ है तो अगर आप माफी मांगने वाले को भारत रत्न देंगे तो हस्ते हस्ते फासी पे जूलने वाले भगत सिंग का आप अपमान करेंगे भगत सिंग के सम्मान के लिए आज हम लोगों को खड़ा होने की जरूरत है एक ऐसी राजनीती की शुरुवात करनी है जिस राजनीती में सबकी बात सचमुच होती हो सिर्फ मन की बात में नहीं होती हो सचमुच में होती हो सचमुच में अगर कोई परतिनिधी है तो वो आप आपका भेश भूसा देखकर आपकी जात देखकर आपका धरम देखकर आपका काम ना करे वो आपका प्रतिनिधी है तो यह उसकी जिम्मेवारी है कि आपकी सरकें अच्छी बने आपको साफ पानी मिले आपको बिजली मिले आपकी सिक्षा की वेवस्था ठीक हो यह उसकी जि इम्मेवारी को स्वैंग लेता है आप बताइए सोच करके आप में से किसी ने भी किसी भी पार्टी का केंडिडेट तै किया है हर पार्टी अपना केंडिडेट खुर तै करती है जब वो हाथ जोड करके आपके पास वोट मांगने के लिए आते हैं तो यह कहने के लिए आते ह हुँ तो उसके पीछे सिर्फ एक बज़ा है वो बज़ा ये है किस इंसान के पास integrity है कुछ भी हो जाए ED भेजने CBI भेजने ये भाजपा नहीं जोईन करेंगे इसलिए मैं इन के साथ आकर के खड़ा हुआ हूँ आज हमको साहस की जरूरत है जो आँख से आँख मिला करके सत्ता से सवाल पूछ सके जो इमानदारी के साथ खड़ा हो सके जिसके उपर चाहे जितने भी हमले हो उसको जेल में डाला जाए उसके उपर गोलियां चलाई जाए और ये सारी चीजे हमारे देश में हो रहा है जो बोलने वाले लोग हैं वाटसेप इनिवस्टी पे उसके बारे में जूट मैसेज फैला करके उसको देश द्रोही बताया जाता है जो बोलने वाले लोग हैं उनको गोली मार दी जाती है यही महारास्ट्रा है गोविंद पांसारे को गोली मार दी गई दाभोलकर को गोली मा रहा है इसकी जिम्मेबारी हमको लेना परेगा एक बार मार्टिन लूथर किंग ने कहा था कि याद रखिए बुरे लोग इसलिए नहीं चिला रहे हैं क्योंकि वो ताकतवर हैं बुरे लोग इसलिए चिला रहे हैं क्योंकि अच्छे लोग चुप हैं आपको अपनी आवाज को बुलंद करना परेगा आपको सच के साथ आख मिला करके खड़ा होना परेगा यह जिम्मेदारी आपकी है और इसी इंटिग्रिटी के लिए कि यह आइडियोलोजिकली खड़ा हो सेकुलर इजम जो है वो सिर्फ चुनावी नारा नहीं है बोट मागने के वक्त जो है लोग सेकुलर हो जाएंगे और जब चुनाव जीत जाएंगे उसके बाद कमुनल हो जाएंगे आप लोग कलको अपनी पढ़ाई खतम करके जाब करने के लिए जाएंगे आप म केताओं का कोई notice period है क्या सुबह इस पार्टी में साम को उस पार्टी में सुबह को फिर तीसरी पार्टी में साम को फिर चौथी पार्टी में और यह क्या है यहां खड़े हैं तो सेकुलर हैं और यहां से निकलेंगे भाजपा जोइन करके कॉमिनल हो जाएंगे कल तक गांध को क्तियों का चुनाव करना है कि अगर उसकी पार्टी भी कॉममिनल लाइन पर जाने की कोशिश करे तो वह उपने पार्टी के खिलाब भीया करके खड़ा हो और यह कहें कि सक्लरिजम हमारा धर्म है हम सक्लरिजम को मानते हैं हमारा संविधान है और यह भरोसा हमने आजाये मोधी अमिस्साह की जोरी को हम लोगों को मिल करके हडाना है और इस लड़ाई में आप तमाम लोगों को भी साथ हो देना है इसी अपील के साथ मैं आपके बीच आया हूं कि अगर वोटर हैं तो वोट कीजिए क्योंकि अपने चुनाव का एक अन्भवब और मैं आप परसेंट था इसी लिए इस बात को दिमाग में रखिए एक एक इनसान के घड़ों में जाईए और अपने माबाप से अपने अम्मी अबाप से बात करके कि हमको इस मुल्क को भुचाने के लिए लोगों को घरों से निकालना है उनको पोलिंग स्टेशन तक पहुचाना है उठाने की जरूरत नहीं है यह देश आज भी अहिंसा और शत्त में भरोशा करने वाला देश है यह देश आज भी गांधी के मुल्यों पर चलने वाला देश है मुलाना अबुलकलाम आजाद के मुल्यों पर चलने वाला देश है हमको उस ताकत को समझना परेगा हमको बस एक जुठ होना परेगा अगर उनकी लाठियां एक हो गई हैं आप देखिए कि जितने भी बैमान लोग हैं वो किस तरह से एक हो गए हैं तो हमारी पीठ भी एक हो जानी चाहिए मुठी तान करके एक जुठ हो ये और इस कमुनल फासिस्ट ताक्तों को हडाईए और इस देश कि जमूरियत और संभिधान के मूलियों को बचाईए इसी अपील के साथ मैं अपनी बात को खत्म करूंगा शुक्रिया हिनकलाब जिंदाबाद हमारी एकता जिंदाबाद